Hello friends, welcome to my YouTube channel Genius Study 2.0 पर। दोस्तों आज आप सभी के लिए मैं लेकर आया हूं SSC GD के लिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन। दोस्तों क्वेश्चन काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड हैं, तो इस वीडियो को दोस्तों आप लोग अंत तक देखिएगा। अगर आप सभी को वीडियो में क्वेश्चन काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट लगे तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करिएगा और इस वीडियो के लास्ट में अपना स्कोर जरूर शेयर करना कि आपके इन 35 प्रश्नों में से कितने राइट आंसर होते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं, फ्री में पीडीएफ पाना चाहते हैं, तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। फ्रेंड्स पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि सैयद नासिर हसन किस खेल से जुड़े थे? तो फ्रेंड्स राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि फुटबॉल से जुड़े हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर टू है कि संविधान के अनुच्छेद दो निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो फ्रेंड्स संविधान के अनुच्छेद दो जो है ये आकस्मिकता निधि से संबंधित है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी आकस्मिकता निधि। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर तीन है कि संविधान का अनुच्छेद 112 निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो फ्रेंड्स संविधान का अनुच्छेद जो है ये कितना 112 ये संबंधित है किससे? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा वार्षिक वित्तीय कारण से। तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फोर है कि लोकपाल योजना पहली बार कब शुरू की गई थी? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा कि लोकपाल योजना जो फ्रेंड्स है पहली बार ये जून उन्नीस सौ पंचानवे में यानी कि शुरू की गई थी। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जून उन्नीस सौ पंचानवे। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फाइव पूछा गया है कि लीड बैंक स्कीम से कौन सी समिति संबंधित थी? तो फ्रेंड्स राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा गाडगिल की समिति। तो इस प्रश्न का friends option D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइएगा फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि राष्ट्रीयकरण का पहला चरण कब किया गया था? तो मेरे प्यारे दोस्तों राष्ट्रीयकरण का पहला चरण जो फ्रेंड्स है वो किया गया था पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अस्सी को। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा friends option number D. Next question बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर आठ है कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो मेरे प्यारे दोस्तों जो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस है ये मनाया जाता है अट्ठाईस फरवरी को। तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है फ्रेंड्स कि राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाने का प्रयास करने वाले पहले भारतीय कौन थे?
तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा कि राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाने का प्रयास करने वाले पहले भारतीय थे दादा भाई नौरोजी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. Next question बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर टेन है कि राष्ट्रमंडल देशों का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स राष्ट्रमंडल देशों का मुख्यालय जो फ्रेंड्स है ये स्थित है लंदन में। तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A London. Next question बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर ग्यारह कि राफेल नडाल किस देश में यानी कि किस देश में रहते थे? तो मेरे प्यारे दोस्तों राफेल नडाल जो है ये किस देश में थे? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर स्पेन। तो इस प्रश्न का फिर ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया फ्रेंड्स कि यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ पर है? चलिए इस प्रश्न का राइट आंसर आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन पूछा है, चलिए सभी फ्रेंड्स राइट आंसर बताएंगे कि यूनिसेफ का मुख्यालय जो फ्रेंड्स है कहाँ पर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर तेरह है कि सभी सूक्ष्म जीवों में सबसे अधिक अनुकूलनशील और विविधतापूर्णता है इनमें से क्या? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा virus. Option number A right answer हो जाएगा वायरस। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर चौदह पूछा गया कि क्लोरोफिल का खनिज घटक क्या है? तो मेरे प्यारे दोस्तों क्लोरोफिल का खनिज घटक जो है वो फ्रेंड्स है मैग्नीशियम। तो राइट आंसर हो जाएगा option number B magnesium. Next question आप सभी से पूछा गया कि किसी वृक्ष को अधिकतम हानि कैसे पहुंचती है? तो फ्रेंड्स किसी वृक्ष को अधिकतम हानि पहुंचती है उसकी छाल का नाश करके। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी उसकी छाल को नाश करके। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स कि लैक्टोज किस में पाया जाता है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा कि जो लैक्टोज है ना फ्रेंड्स ये दूध में पाया जाता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. Next question बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सत्रह की सब्जियां जल्दी खराब हो जाती हैं क्योंकि उसमें अधिक मात्रा में क्या होता है? तो फ्रेंड्स सब्जियां जल्दी खराब हो जाती हैं क्योंकि उसमें अधिक मात्रा में होता है जल। तो राइट आंसर हो जाएगा option number B water. Next question बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन अठारह कि वृक्ष के तनों में रहने वाले प्राणियों को क्या कहा जाता है? तो फ्रेंड्स उन्हें कहा जाता है वृक्षवासी। वृक्ष के तनों में रहने वाले प्राणियों को जो फ्रेंड्स है उन्हें कहा जाता है वृक्षवासी। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन ट्वेंटी, क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि सिरके का रासायनिक नाम क्या है? काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। चलिए इस प्रश्न का भी राइट आंसर आप लोग बताएंगे। मैं सिंपल ही क्वेश्चन आपसे पूछता हूं जिससे देखता हूं कि आपको याद है कि नहीं। चलिए बताइएगा कि सिरके का रासायनिक नाम क्या है। चलिए सभी फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में फटाफट से इस प्रश्न का राइट आंसर बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है कि किस पादप को शाकीय भारतीय डॉक्टर कहते हैं? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा आंवले को। तो इस प्रश्न का ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा आंवला। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन ट्वेंटी वन है कि धनिया में उपयोगी अंश होते हैं, यानी कि धनिया का कौन सा जो उपयोगी अंश होता है वो यूज किया जाता है।
तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा पत्ते और सूखे फल। तो इस प्रश्न का friends option number C right answer हो जाएगा, पत्ते और सूखे फल। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है फ्रेंड्स कि पत्तों में दिखाई देने वाली सिराएं क्या काम करती हैं? तो फ्रेंड्स पत्तों में दिखाई देने वाली सिराएं जो फ्रेंड्स होते हैं वो चालन का काम करती हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चालन का। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन 23 कि किस पेड़ की छाल मसाले के रूप में प्रयोग की जाती है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दालचीनी की। दालचीनी पेड़ की जो पत यानी कि छाल है इसको मसाले के रूप में प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन 24 है कि निम्नलिखित में से कौन से पराक्रम अंधकार के समय पादपों के साथ संबंध होते हैं? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा चालन और श्वसन, यानी कि फ्रेंड्स इस प्रश्न का ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा चालन और श्वसन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया फ्रेंड्स कि साग में सबसे अधिक क्या पाया जाने वाला तत्व है? तो फ्रेंड्स लोहा यानी कि आयरन। साग में जो फ्रेंड्स सबसे अधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो आयरन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 26 है कि सबसे तेजी से बढ़ने वाला पौधा इनमें से कौन सा है? तो फ्रेंड्स सबसे तेजी से बढ़ने वाला पौधा इनमें से जो है वो है फ्रेंड्स यूकेलिप्टस। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. Next question बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन 27 पूछा है कि अल्फा अल्फा किस एक प्रकार के किस पदार्थ का नाम है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर की बात करें तो घास का। किसका? अल्फा अल्फा जो है ये घास प्रकार के पदार्थ का नाम है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. Next question पूछा गया फ्रेंड्स कि किसी सब्जी से प्राप्त ना होने सकने वाला इनमें से विटामिन कौन सा है? यानी कि किसी भी सब्जी से वो प्राप्त नहीं होता है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर को है विटामिन डी, क्योंकि विटामिन डी जो फ्रेंड्स होता है सूर्य से प्राप्त होता है। तो इस प्रश्न का option number C right answer हो जाएगा विटामिन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया फ्रेंड्स कि मानव जाति वानस्पतिक विज्ञान वानस्पतिक विज्ञान की वह शाखा है जिसमें किसका अध्ययन किया जाता है? तो फ्रेंड्स उसमें प्रयोग किया जाता है यानी कि जनजातीय औषधि से संबंधित पौधों का। तो इस प्रश्न का friends option number D right answer हो जाएगा। ध्यान से देखिएगा तभी आपको पता चलेगा इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन तीस है कि सीरे से अल्कोहल प्राप्त करने के लिए क्या अपनाई जाने वाली विधि इनमें से कौन सी है? तो फ्रेंड्स किण्वन यानी कि फार्मेंटेशन। तो राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन थर्टी वन है कि पौधों में जड़ों के मार्ग से पानी पहुंचने का कारण क्या है? तो फ्रेंड्स पौधों में जड़ों के माध्यम से यानी कि फिर मार्ग से पहुंचने वाले पानी को जो फ्रेंड्स है वो केशकात का पानी कहा जाता है, केशकात के माध्यम से। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है कि निम्नलिखित में से किस फल का विकास पुष्पक्रम में होता है?
तो फ्रेंड्स राइट आंसर की बात करें तो option number C right answer हो जाएगा अनानास का। तो option number C correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे कि तरल अवस्था में पाई जाने वाली धातु कौन सी है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ब्रोमीन। तरल अवस्था में कौन सी धातु पाई जाती है? ब्रोमीन। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स कि फ्लैश बल्बों का तार किसका बना होता है? तो फ्रेंड्स एम मैग्नीशियम का। तो राइट आंसर हो जाएगा option number A magnesium. Next question बताएंगे फ्रेंड्स कि लोहे में बहुत शीघ्र जंग कहाँ लगती है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा समुद्र के तल में। तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स बी राइट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों ये रहा इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन कि वायुयान और रॉकेट बनाने के लिए कौन सी धातु प्रयोग की जाती है। चलिए इस प्रश्न का राइट आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे जितने भी फ्रेंड्स इस वीडियो को देख रहे हैं। दोस्तों अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आप लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप लोग उस ग्रुप से जुड़ जाइए, वहाँ पर आपको फ्री में पीडीएफ मिलता है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।